जी हां दोस्तों, Pakistan vs Bangladesh के बीच खेला गया फ़र्स्ट टेस्ट मैच दोस्तों पाकिस्तान ने बड़ी ही खूबसूरती से जीत लिया। आप सभी को बता दें कि इस जीत के हीरो एक दो नहीं बल्कि पूरी टीम यहां पर नजर आई है। और जिस तरीके से Hasan Ali, Shaheen Afridi ने गेंदबाजी करी इस टेस्ट मैच के दौरान और बल्लेबाजी में Abid Ali और Abdullah Shafique ने दोस्तों दिल ही जीत लिया। तो चलिए दोस्तों पूरे मैच हाईलाइट पर नजर डालते हैं कि पांचों दिन का खेल कैसा रहा। पांचवा दिन तो पूरा भी नहीं होने दिया और फर्स्ट सेशन के कुछ देर पहले ही दोस्तों मैच शुरू हुआ और यहाँ पर मैच भी आसानी से जीत लिया पाकिस्तान की टीम ने। तो पाकिस्तान ने दोस्तों आठ विकेट से यह मुकाबला जीत लिया। फ़र्स्ट टेस्ट मैच इनके बीच तीन टी ट्वेंटी दो टेस्ट मैचों की सीरीज थी, जहां पाकिस्तान की टीम दोस्तों Bangladesh के मैदानों पर पहुंची है सीरीज खेलने के इरादे से। लेकिन दोस्तों तीनों टी ट्वेंटी मैच पाकिस्तान जीती और पहला टेस्ट भी मैं यहां पर जीत चुकी है पाकिस्तान की टीम। तो तारीफ करनी होगी पाकिस्तान की टीम इस बार टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में जिस तरीके से पाकिस्तान की टीम आगे बढ़ती नजर आ रही थी, ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ यहां पर मात खा गई, वरना तो सारे मुकाबले लगभग वो जीत कर ही बहुत करीब थी इस बार टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की ट्रॉफी के। दोस्तों आपको इस फ़र्स्ट टेस्ट मैच से जुड़ी सारी जानकारी दे उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किए तो जल्द से जल्द चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आप ऐसे ही लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग अपडेट पाते रहें। तो आप सभी को बता दें, Bangladesh vs Pakistan के बीच खेला गया यह पहला टेस्ट मैच दोस्तों जहूर अहमद चौधरी स्टेडियम चट्टोग्राम में खेला गया, जहां पर Bangladesh की playing 11 थी Shadman Islam, Saif Hassan, Najmul Hossain Shanto, Mominul Haque, Mushfiqur Rahim, Liton Das, Yasir Ali, Mehidy Hasan, Taijul Islam, Abu Jayed, Ebadot Hossain, Nurul Hasan. वहीं पाकिस्तान की playing 11 थी दोस्तों Abdullah Shafique, Abid Ali, Azhar Ali, Babar Azam, Fawad Alam, Mohammad Rizwan, Faheem Ashraf, Nauman Ali, Hasan Ali, Shaheen Afridi, Sajid Khan. तो ये थी इनकी playing 11, धाकड़ playing 11 थी, कोई कमी नहीं थी। बस Bangladesh में शाकिब अल हसन की कमी जरूर खली दोस्तों, क्योंकि शाकिब अल हसन कितने बड़े ऑलराउंडर हैं ये शायद आपको बताने की जरूरत ना पड़े। अब यहाँ पर टॉस की जब बात आई तो टॉस जीता था Bangladesh कप्तान ने, पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया और पहले बल्लेबाजी करते हुए फर्स्ट इनिंग में 330 रन पर बनाए दोस्तों 10 विकेट के नुकसान पर, जिसमें सबसे बड़ा योगदान दोस्तों उनके दो खतरनाक बल्लेबाज Mushfiqur Rahim और Liton Das का रहा, जो उनके मिडिल ऑर्डर के बल्लेबाज है। जब Bangladesh ने पूरी उम्मीदें तोड़ दी थी, खो दी थी, उसके बावजूद यहां पर Bangladesh ने फर्स्ट इनिंग में वापसी की। आप सभी को बता दें किस तरीके से Bangladesh का फर्स्ट इनिंग में चार विकेट गिर गई थी उनचास रन के अंदर ही, सत्रह ओवर के अंदर, जहां पर हमने देखा Shadman Islam, Saif Hassan, Shanto ये तीनों बल्लेबाज चौदह चौदह रन बनाकर आउट हुए। तो वहीं Mominul Haque जो कप्तान है वो छह रन बनाकर आउट हुए। Hasan Ali दोस्तों यहां पर विकेट लेते नजर आए थे फर्स्ट इनिंग में, जहां पर उन्होंने पांच विकेट चटकाई थी और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की जो सेमीफाइनल की एक दबी हुई आग, दबा हुआ गुस्सा है, उसको जाहिर करते नजर आए थे। दो विकेट Shaheen Afridi ने, दो विकेट Faheem Ashraf ने, एक विकेट Sajid Khan चटकाने में कामयाब रहे थे। आप सभी को बताएं जब यहां पर चार विकेट गिरी तो Mushfiqur Rahim, Liton Das ने 200 से प्लस की पार्टनरशिप दी, जिसमें 225 गेंदों में इक्यानवे रन बनाए दोस्तों Mushfiqur Rahim ने और Liton Das ने 233 गेंदों में एक रन बनाए, ग्यारह चौके एक छक्के की मदद से। Mehidy Hasan ने भी दोस्तों यहाँ पर अड़सठ गेंदों में अड़तीस रन की नाबाद पारी खेली थी, बेहतरीन पारी थी। उसके बाद दोस्तों किसी तरीके से गिरते पड़ते Bangladesh तीन सौ तीस के स्कोर पर पहुंची दस विकेट के नुकसान पर, यानी वापसी तो कर ली थी Bangladesh ने भी अपने घरेलू मैदान पर। अब बारी थी Pakistan के बल्लेबाजों की कि कैसे तीन सौ तीस कवर करती है। पहली तो गलती हो चुकी थी कि Liton Das और Mushfiqur Rahim को आउट नहीं कर पाए थे, लेकिन उसके बाद गलती ये करी कि अपनी विकेट बहुत जल्दी खो दी थी जब इनके मिडिल ऑर्डर की बारी थी। ओपनिंग तो बहुत जबरदस्त यानी कि एक सौ छियालीस रनों की रही, लेकिन इसके बाद हमने देखा कि जहां पर एक सौ छियालीस पर पहला विकेट गिरा तो दो सौ छियासी तक टीम पूरी ऑल आउट हो गई थी। मतलब टेस्ट क्रिकेट चल रहा था कि मजाक, पता ही नहीं चला। Azhar Ali बिना खाता खोले लौटे, Babar Azam दस रन बनाकर आउट हुए थे, आलम आठ रन, रिजवान पांच रन, Faheem Ashraf अड़तीस रन, Hasan Ali बारह रन, विकेट गिरता ही चला गया। लेकिन Abid Ali ने उस मुकाबले में दो सौ बयासी गेंदों में एक सौ तैंतीस रन और एक सौ छियासठ गेंदों में बावन रन शफीक्यू ने बनाए थे। लेकिन फिर भी दोस्तों दो सौ छियासी पर ऑल आउट होने के बाद आठ विकेट से मतलब जीत गई है Pakistan, ये तो अच्छी बात है, लेकिन दो सौ छियासी बनाने के बाद चौवालीस रन से फर्स्ट इनिंग में पिछड़ गई थी। Taijul Islam ने दोस्तों इस मुकाबले में सात विकेट चटकाकर नया इतिहास रचा था। दो विकेट Ebadot Hossain ने और एक विकेट Mehidy Hasan ने। Taijul Islam ने दोस्तों वापसी कराई थी फर्स्ट इनिंग में Bangladesh को। लेकिन फिर जब बारी आई Bangladesh की बल्लेबाजी की तो मतलब कह सकते हैं कि यहाँ पर इज्जत शर्मसार हो गई पूरी तरीके से, क्योंकि यहाँ विकेट लगातार गिरती चली गई उनकी और कुछ कर, कर नहीं पाए। एक सौ सत्तावन रन पर दसों विकेट खो दिए थे। एक बार फिर से Liton Das ने यहाँ पर जिम्मा संभाला था, नवासी गेंदों में उनसठ रन की पारी खेली थी। इस बार उनका साथ दोस्तों Mushfiqur Rahim ज़्यादा देर तक नहीं दे पाए थे और सोलह रन पर दोस्तों Mushfiqur Rahim का विकेट Hasan Ali ने ले लिया था। रेटेड हर्ट आउट हुए थे, मतलब Yasir Ali जो अपना पहला ही डेब्यूट मैच खेले थे, ये थोड़ी देर और टिकते तो Liton Das के साथ दोस्तों मिलकर पारी पलट सकते थे, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। जहां दसों विकेट दोस्तों खो दिए थे Bangladesh के इन बल्लेबाजों ने एक सौ सत्तावन रन के अंदर। चौवालीस रन पहले मतलब पहली इनिंग के दौरान और एक सौ सत्तावन रन यहाँ पर बनाए। तो इसके बाद टोटल इनका स्कोर दो सौ एक बना, दस विकेट के नुकसान बना, जो फर्स्ट इनिंग के और सेकंड इनिंग मिलाकर। अब चेस करना था Pakistan को, इनके पास डेढ़ दिन से ज़्यादा का समय था, दो सौ दो रन Pakistan को बनाने थे। और हमने देखा सेकंड इनिंग में Shaheen Afridi ने पांच विकेट चटकाए, Hasan Ali ने दो, Sajid Khan ने तीन विकेट चटकाकर यहां पर कमाल कर दिया। तो उसके बाद दोस्तों Pakistan की बारी आई बल्लेबाजी की और एक बार फिर से Abid Ali और Abdullah Shafique ने यहां पर बड़ा जिम्मा संभाला और बहुत बेहतरीन ओपनिंग पार्टनरशिप इस बार एक सौ इक्यावन रन की थी। मतलब फर्स्ट इनिंग में एक सौ छियालीस रन की, दूसरी इनिंग में एक सौ इक्यावन रन की, तो ये बेहतरीन इनकी ओपनिंग रही। एक सौ अड़तालीस गेंदों में इक्यानवे रन Abid Ali ने बनाए, एक सौ उनतीस गेंदों में तिहत्तर रन Abdullah Shafique ने बनाए, एक छक्का आठ चौके की मदद से और बारह चौके की पारी Abid Ali के बल्ले से आई। Azhar Ali और Babar Azam दोस्तों आए और उन्होंने मैच का अंत किया, क्योंकि दो विकेट यहाँ पर चटकाने में कामयाब रहे थे, एक Taijul Islam और एक Mehidy Hasan सेकेंड इनिंग के दौरान। तो पांचवें दिन का फर्स्ट सेशन शुरू हुए, ज़्यादा देर हुई नहीं थी दोस्तों, और आधे घंटे पहले जो फर्स्ट सेशन खत्म होता उससे आधे घंटे पहले ही ये मुकाबला Pakistan ने Azhar Ali के चौबीस रन और Babar Azam के तेरह रन की बदौलत दो सौ तीन रन बनाकर कंप्लीट किया और आठ विकेट से Pakistan ने ये पहला टेस्ट मैच जीत लिया। अब देखते हैं दोस्तों दूसरे टेस्ट मैच में क्या Bangladesh की टीम वापसी कर पाएगी या नहीं। लेकिन इस पूरे टेस्ट को अगर खंगाला जाए दोस्तों तो यहाँ पर Pakistan की जो ओपनिंग जोड़ी Abid Ali और शफीक्यू रही, इन दोनों ने बेहतरीन बल्लेबाजी करी। खासकर Abid Ali सेकंड इनिंग में भी दोस्तों अपने हंड्रेड के लिए डिजर्विंग थे, नौ रन दूर थे, लेकिन Taijul Islam ने भी सात विकेट चटकाई थी। उन्होंने अच्छी गेंदबाजी की, उन्होंने वापसी कराई थी Bangladesh की फर्स्ट इनिंग में, वरना तो दोस्तों ये मैच पहले से ही किरकिरा हो चुका था। वहीं बात करें Bangladesh की बल्लेबाजी की तो इनकी ओपनिंग बल्लेबाज पर दोस्तों टीम निर्भर करती है, लेकिन ओपनिंग बल्लेबाज अभी साथ नहीं दे रहे और खासकर शैंटो और Mominul Haque के बल्ले से दोस्तों बन रन आ ही नहीं रहे। शैंटो और Mominul Haque दोस्तों यहाँ पर सेकंड इनिंग में बिना खाता खोले लौट गए थे, तो ये एक दिक्कत वाली बात Pakistan के लिए अच्छी बात रही, लेकिन Bangladesh के लिए बुरी बात। वहीं बात करें Yasir Ali जो डेब्यूट कर रहे थे, छत्तीस रन पर रेटेड हट होना दोस्तों Shaheen Afridi की गेंद पर बाउंसर क्या खतरनाक थी उसका लगा। फिर उसके बाद एक और बल्लेबाजी भी करी, लेकिन लगा कि इनको दिक्कत है तो इनको बाहर ले जाया गया, इनका स्कैनिंग किया गया तो पता लगा कि यहाँ पर ये सीरीज शायद ना खेलते नजर आए। तो ये कुछ देखने को मिला इनकी सीरीज के दौरान। साथ ही साथ Shaheen Afridi ने दोस्तों फर्स्ट इनिंग के दौरान दो विकेट चटकाए थे, सेकंड इनिंग में पांच विकेट और Hasan Ali ने पांच विकेट चटकाए थे फर्स्ट इनिंग के दौरान और सेकंड इनिंग में दो विकेट, मतलब दोनों ही गेंदबाजों ने यहाँ पर अपना रोल अदा किया तेज गति गेंदबाजी से और दोनों ही ओपनर ने Pakistan के यहाँ पर अपना रोल अदा किया। रही बात मिडिल ऑर्डर की तो दोस्तों मिडिल ऑर्डर थोड़ा मात खाता नजर आया Pakistan का, अगर वो भी पूरा साथ देता तो ये जबरदस्त जीत एक दिन पहले ही हो सकती थी Pakistan की भी, लेकिन चलता इतना Pakistan ने पहला टेस्ट जीत लिया, तीनों टी ट्वेंटी जीते थे। टी ट्वेंटी का रोमांस दोस्तों आप सभी को याद ही होगा, आखिरी ओवर में किस तरीके से महमदुल्लाह ने मैच पलटने की कोशिश की थी आखिरी टी ट्वेंटी में। तो मतलब ये सीरीज अभी तक रोमांचक रही है Pakistan और Bangladesh की। बाकी दोस्तों अब बात करें किस तरीके से आगे यहाँ पर टारगेट यहाँ पर कहीं ना कहीं Bangladesh के खिलाफ तो अगला टेस्ट मैच भी जीतना रहेगा, क्योंकि ये सारे पॉइंट्स दोस्तों वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप की अंक तालिका में जोड़े जाएंगे। और कुल मिलाकर देखा जाए तो वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप में जो टीम नंबर वन नंबर टू पर अंत करती है उनका जून में दोस्तों दो हज़ार बाईस के मुकाबले में कहीं ना कहीं मैच होता नजर आएगा फाइनल मैच। तो ये था दोस्तों Pakistan vs Bangladesh का पांचवें दिन का खेल का हाईलाइट, जिस तरीके से पांचवें दिन पूरा नहीं हुआ और मैच जीत लिया आठ विकेट से Pakistan की टीम ने। Next9Sports की रिपोर्ट।